हेलो सुट्डेंट वेलकम टू माई चैनल इन्वेशन वाइफाई स्टड़ी आई एम रोशन आज अपना शुरू करने जा रहे हैं चैप्टर नम्मर हमारा ट्राइंगल चल रहा है इसमें एक्सरसाइज 6.3 का फॉर नम्मर क्यूशन हम आज शुरू करें तो गाईज इससे पहले कि आपने क्लास से नहीं देखिया तो इस क्लास के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक मिल जाएगा वहां से आप क्लास को फोलो कर सकते हैं अब देखेंगा फॉर नम्मर क्यूशन में हमें क्या दिया गए आपको एक फिगर दिखाई दे रहा हुगा और इस फ ट्राइंगल दिखाई दे रहा है एक टी क्यू आर यह दोनों ट्राइंगल एक दूसरे के क्या करने हैं सिमलर करने हैं तो सबसे पहले अपन क्या करते हैं जो गिवन है वो कंडिशन लिखते हैं अब यहां पर गिवन क्या है क्यू आर और क्यू एस इस इकल टू क्यू टी यह कंडिशन है अब हमें प्रूव क्या करना है प्रूव करना है कि ट्राइंगल पी क्यूएस शिमलर है ट्राइंगल TQR TQR की क्या है Shimler है ये हमें proo करना है अब देखे का ये हमें proo करने के लिए सबसे पहले क्या करते ही triangle लेके चलते है proo करने के लिए इसका triangle PQR इस triangle में हमारे पास में क्या है angle 1 is equal to angle 2 है अगर ये दोनों angle equal है तो यह कोई भी ट्राइंगल होता है जिसमें दो एंगल एक्वल होते हैं उसके सामने की साइड भी क्या होती है हमेशा ही एक्वल होती है साइड अपोजिट दा एक्वल एंगल तो यहां से हमारे पास में कौन सी साइड एक्वल होजेगी एंगल टू के सामने वाले साइड द तो QPPR के equal होगा, equation number first, और यह हमें क्या है, given है, यह तो condition हमें given है, यह हमने निकाल लिए है, कौन सी condition है, side equal to equal angle, ठीक है, side opposite to equal angle, अब देखीगा यहां से, आगे के condition जो हमें given है, वो लिखते हैं, given क्या है, हमारे को given है कि QR is equal to, QS, QR is equal to, QS equal है, QT upon me, PR, अब QP की जगह है, यह देखो, PR की जगह अपन क्या रखेंगे, QP रख दें, तो यहां पर हमें given है, 1, 1, 1, equation, 1, equation, 1, equation 1 से क्या आएगा, QR upon me, QS equal, QT upon me क्या आएगा, QP आएगा, अब यह condition है, अपने इसको reverse कर देते हैं, जैसे QS को उपर लेके जाते हैं, अगर इनको reverse करें, तो यह हमारे पास में क्या जगा, QS upon me, QR, कौन कौन से आगे, QS upon me, QR, और यह हमारे पास में हो गया, QP upon me, QT, अब देखो side का ratio आगया, triangle कौन कौन से हैं, एक तो बड़े वाला triangle है, हमारे पास में, TQ, R, और एक हमारे पास में, PQS, दो triangle हैं, दोनों triangle की side का ratio equal आ रहा है, side का ratio equal आ रहा है, और दोनों में क्या है, यहाँ से, यह तो side का ratio equal आ गया, चलिएगा, कौन कौन से triangle की बात चल रहे हैं, यहाँ से triangle, T, एक तो छोटे वाल triangle है, जैसे आपके पास में आ गया, triangle, PQS, and triangle, T, Q, R, यह दो triangle आ गए ठीक है, अब हमारे पास में देखो, angle 1 बराबर angle 1, common है, common, common, common angle, common angle है, ठीक, तो हमारे पास में क्या हो गया, कि यह तो common angle equal हो गया, और यह side का ratio equal हो गया, तो दोनों ही triangle का हो जाएंगे, एक दूसरे के similar हो जाएंगे, triangle, PQS, similar होगा, triangle, TQR, के, condition कौन सी है, side angle, side, side, angle, side से similar हो जाएंगे, क्योंकि देखो, दो side का ratio equal हो गया, और इसके बीच में, जिन side का ratio equal हो गया, उनके मद्य जो angle बन रहा है, वो equal common हो गया, ठीक है, दोनों में equal आ रहा है, one one दोनों में आएगा, तो side angle side से यह क्या हो जाएंगे, similar हो जाएंगे, clear हुआ, next पे चलें, चलेगा, five number question आपको दिया गया है, side, आपको दिया गया, S and T, R, point है, कौन-कौन से, S और T, दो point है, जो कि side कौन-कौन से पे हैं, एक तो side PR पे हैं, और एक side QR पे हैं, RQ पे हैं, और triangle PQR, triangle PQR, बड़े वारा triangle, such that angle P किसके बराबर है, RTS के बराबर है, यह angle equal हैं दोनों, show that, इन दोनों को क्या करना है हमें, similar prove करना है, तो सबसे पहले जो given हैं, वो लिखेंगे, solution, given क्या है, given है, कि, S and T, S and T, are, point, point on, side PR and RQ, side PR and RQ पे हैं, ठीक है, और angle क्या है, and angle P is equal to angle RTS, यह equal है, अब तू प्रू क्या करना है, प्रू करना है हमें, कि ट्राइंगल, R, P, Q, similar है, triangle RTS के, R, T, S, के similar है, अब इसका प्रू करने के लिए, हमारे पास में, triangle लेके चलेंगे, दौनों triangle, बड़े वाले, इसका प्रू लेने के लिए, अब इसका प्रूफ लेने के लिए, अपन निकालेंगे, कि triangle R, S, T, जो भी है, R, P, Q, and triangle RTS, दौनों triangle लेके चलेंगे, इन triangle में, हमारे पास में क्या आगया, एक तो angle देखो, जो given है, angle, कौन सा है, अपन लिख सकते हैं, R, P, Q, equal angle RTS, क्या है भी given है, given है, अब एक condition तो यह आगए, दूसरी condition और लेके आनिया हमें, तो हमारे पास में देखेगा, angle R, equal angle R, angle R, equal angle R, दोनों में क्या है, common है ना, लिख सकते हैं हैं अपन, तो यहां से लिख देगी है, common angle, common angle है, तो हमारे पास में triangle, R, P, Q, similar होगा triangle, RTS के, कौन क्षे rule से, angle angle से क्या हो जाएंगे, similar हो जाएंगे, HP, यही हमें क्या करना था, prove करना था, clear हुआ, next पर चलें, चलेगा हमारे पास में, six number के, उसने आपको figure दिखाई दे रहा है, if, अगर यह दोनों triangle क्या हैं, congruent है, so that, यह हमें, prove करना है, तो सबसे पहले, given क्या है, given लिखेंगे, कि triangle ABC, congruent है, triangle ACD, अब देखो, ABC, यह triangle, ABC है न, ABC, ABC तो नहीं होगा, यहां पर क्या होगा, ABE, E है यहां पर, E करना, ABE, triangle ABE, और ACD, यह दोनों triangle, एक दूसरे की क्या, congruent है, to prove, prove क्या करना है, triangle ABE, ABE, छोटे वाला triangle, similar होगा, triangle ABC, बड़े वाले triangle के, तो इसको हम, proof करने के लिए, क्या करेंगे, इनको proof करने के लिए, अपन, यह दोनों देखो, congruent अगर triangle है, तो congruent triangle, देखो, सबसे पहले, जो given condition है, वो लेके चलते हैं, कि triangle ABE, congruent है, triangle ACD, congruent triangle है, तो इसकी cross-ponding side, और cross-ponding angle, हमेशन equal होंगे, तो यहाँ से देखेगा, ABE, यह triangle है, इसमें हमारे पास में, यह होजेगी, ABE, equal है, AC के, ABE, equal है, AC के, condition कौन सी है, cross-ponding, cross-ponding side, cross-ponding side है, and, हमारे पास में, यह होजेगी, यह complete triangle है, तो, AE, AE is equal to AD, यह भी condition है, cross-ponding side, यह भी cross-ponding side है, एक्वल होगी, एक्वल होगी, तो देखेगा, यहाँ से अपन क्या बनाएंगे, अब, इस से condition बनाएंगे, कि, एक number equation दे दीजागे उसको, यह हमारे पास में, दो number equation है, ठीक, एक number से देखेगा, हमारे पास में क्या बनेगा, अपन क्या AB में, AC का भाग लगाएं, या पूरी equation दोनों तरफ AC का डिवाइड करें, तो हमारे पास में, यहाँ पे AC से AC कैंसल एक बचेगा, and, second से देखेगा, हमारे पास में क्या result आता है, कि, AE upon में, AD का पूरे में डिवाइड करें, तो AE upon में क्या आ रहा है, AD आ रहा है, equal one, अब यह condition आ रही है, अब देखो, यह भी equal one है, यह भी equal one है, यह ब्राबर आरचस, यहाँ पे आरचस है, दोनों का equal है, तो अलचस भी equal होगा, तो अपन यहाँ से लिखेंगे, कि, AB upon में, AC is equal to, AE upon में, AD, AE upon में, AD होजएगे ना, अब देखिएगा, यहाँ से, AB, और यह AC है, ठीक, AB upon में, AC आ गया, और AE upon में, क्या आ गया, AD आ गया, अब AC, हाँ ठीक है, यह कलियर हो गया, और कौन से ट्राइंगल में है, साइड का रेशो इक्वल आ गया, यह देखिएगा, और, AB, कौन से ट्राइंगल की बात चल रही है, ट्राइंगल, A, BC, and, ट्राइंगल, AD, E, इन दो ट्राइंगल की बात हो, यह साइड का रेशो आगे न, AB, और यह हमारे पास में होगे, AC, और, AB और AC, इसको चैंज कर सकते हैं अपन, कैसे, कि, अगर या तो इसको रिवर्स करते हैं, एक बार के लिए, या तो इसको, अपन रिवर्स करें, कि रिवर्स करके, अपन क्या कर सकते हैं, AD और AE, ठीक है, और AC, और AB, यह भी लिख सकते हैं, और इसमें देखिगा, एंगल A, बराबर है एंगल A, दोन्नों में क्या है, common angle है, common angles हो गए हैं, दोन्नों में common angle है, और यह हमारे पास में क्या हो गया, AB upon me AC यहां से दुबारा देख लिजीगा AB और यह हमारे पास में AC और AD और A side का ratio equal है common angle है तो हम क्या बोल सकते हैं side angle side से इन दोनों को similar prove कर सकते हैं तो हमारे पास में जबाएगा ABC similar होगा triangle AD EK कौन से side angle side से इसके यह दोनों क्या हो जाएगे similar हो जाएगे एक angle common आ गया और side का ratio equal हो गया clear हुआ next पे चलें 7 number के उसे देखेगा आपको एक figure दिखाई दे रहा होगा एक figure दिखाई इसमें altitude क्या है AD है एक तो altitude जो के और एक हमारे पास में कहा है CE altitude है अब triangle आपको ABC दिखाई दे रहा है ABC बड़े वाला triangle intersect each other at point on अब देखो इस triangle के अंतर दो altitude है एक तो AD है एक AE है और दोनों के दोनों altitude है वो पी पॉइंट पर क्या कर रहे है इंटरसक्ट कर रहे है हमें यह क्या प्रूब करना है अब पहले कंडिशन देखेगा सबसे पहले जो गिवन है वो लिख लीजेगा गिवन है आपके पास में कंडिशन की AD परपेंडिकुलर है किस पे BC पे AND CE परपेंडिकुलर है AB पे यह कंडिशन हमारे को दिया गया है और कौन से ट्रैंगल की बात चद रही है ट्रैंगल A, B, C में अब पहली कंडिशन हमें प्रूब करनी है कौन सी है ट्रैंगल A, E, P ट्रैंगल C, D, P कौन कौन सी है देखो A, E, P एक तो यह ट्रैंगल है और दूसरा कौन सा है CDP CDP अब देखो इन में हमारे पास में क्या क्या कंडिशन है मैं यह लिख सकता हूँ क्या एंगल E is equal to angle D each 90 degree each 90 degree परतेक कौन 90 degree है तो दोनों equal हो जाएंगे और एक कंडिशन में यहां से लिख हुआ कि एंगल A P E equal है एंगल हमारे पास में जाएंगा C, P, D यह equal क्यों होंगे बताएं vertically opposite angle है sort में लिख रहा हूँ vertically opposite angle vertically opposite angle समझे होगे तो हमारे पास में क्या होगे दोनों एंगल एंगल से triangle A, E, P similar होगा triangle C, D, P कौन से रूल से एंगल एंगल से क्या होजेंगे दोनों similar होजेंगे second number condition देखेगा इसमें क्या दिया गए है second number हमारे पास में condition है कि triangle A, B, D similar है triangle C, B, E के तो A, D, B देखे लो कौन सा A यह हमारे पास में D है यह B यह triangle एक तो और A कहें C, B, E C, B, E यह triangle है तो इसमें एक तो यह angle आये आएगा कौन सा angle D equal है angle E यह each 90 degree है इसके बाद में हमारे पास में एक condition हो रहाएगी कौन सी है कि A, B, D हना A, B, D चलो यह है और दूसरा कौन सा लिया है A, B, D और अरे दौनों में angle angle B, B common आ रहाएगल B is equal to angle B angle B is equal to angle B, कौन क्या condition है common angle है common angle है तो यहां से triangle A, B, D similar हो जाएगे triangle CDP angle angle से angle अंगल से क्या हो जाएगे similar हो जाएगे तीसरी कंडिशन देखेगा क्या है triangle A, E, P similar है triangle A, D, B triangle है A, D, B से अब देखो कौन कौन से triangle है यहां से A, E, P एक तो यह triangle है इसमें E 90 degree का है और A, D, B A, D, B एक यह है तो यहां से एक तो वो same condition है कि angle इसमें आ रहा है E और इसमें आ रहा है D इसमें लिख देना each 90 degree अब देखो दोनों में A, A common आ रहा है angle A is equal to angle A इन दोनों इन triangle की बाद चल रही है पूरा complete नहीं एक बार के लिए अपनी इस परकार से भी लिख सकते हैं क्या angle A इस triangle के रहे तो angle A ही होगा यहां से यह भी लिख सकते हैं अपन की D A B पूरे बड़े वाले triangle के लिए हैं और A से P के लिए आपन लिखेंगे न तो हम P, A, E, B लिख सकते हैं एक ही बात होती है तो आप ऐसे ही लिख देना डाइराक्ट है कि यह triangle चादा है तो angle A is equal to angle A common angle common angle है तो हमारे पास में angle angle से यह similar हो जाएंगे A, E, P similar है triangle A, D, B angle angle से है clear हुआ next पे चलें चार नमबर देखेगा इसमें हमें क्या दिया गए है कि triangle P, D, C similar है triangle B E, C B, E, C तो P, D, C कौन सा है P, D, C उपर वाला चोटे वाला और यह है B, E, C B E और यह complete C तो यहां से CC एक तो angle CC common आएगा दोनों में ठीक है और एक हमारे पास में यह 90-90 डिगरिया वाला चल रहा है तो angle D is equal to angle E यह लिखेंगे यह लिखेंगे angle C बराबर angle C common angle तो हमारे पास में क्या होज़ेगा यह condition होज़ेगी कि triangle P, D, C similar है triangle B, E, C कौन से rule से angle angle से angle angle से क्या होज़ेगे similar होज़ेगे तो आज की class में हमने 4, 5, 6 और 7 question attempt किये हैं तो आपको class कैसी लगे question समझ में आये होगे similarity से समदित हमने question किये हैं ठीक है तो similar के आप rule भी समझ गये होगे कैसे हमें करना है अगर आपने जो पहले की हमने जो theorem किया था 6.3, 6.4, 6.5 theorem किया था अगर वो आपने एच्छे तरीके से class में देखिया है तो क्यों सुनों में कोई doubt नहीं होगा ये मैंने पहले भी बताया था अब भी बता रहा हूँ अगर आपने फिर भी कलासे नहीं देखे हैं थारम वाली तो अच्छे तरीके से दुबारा देख लेना और एक मैन अग्जाम में आपको उस तीन थारम में से एक थारम मिलेगी और ये जो पीछे की थारम है वो भी बहुत बड़ी है इसके बाद में रही आपकी क्यूसनों के बाद तो क्यूसन थोड़ा थोड़ा चेंज होता रहता है तो आज की कलास में इतना ही करेंगे नेक्स कलास में मिलेंगे कुछ ने के साथ जैहिन जै भारत